वह एक achchha kisan होगा। इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे आज की इस वीडियो में। तो किसी भी हिंदी सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए पहले हम देखते हैं कि वो किस तरह का सेंटेंस है, किस प्रकार का है। तो ये देखने के लिए हम सेंटेंस के अंत में देखते हैं कि अंत में क्या है। तो इस सेंटेंस के अंत में है किसान होगा, यानी जिस भी हिंदी सेंटेंस के अंत में गा, गी, गे आए वो फ्यूचर टेंस के नियम से ट्रांसलेट होता है। और ये futureindefinitetense का अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureindefinite के अफर्मेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम होता है, पहले हम लिखते हैं सब्जेक्ट, और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है वह, तो पहले वह की इंग्लिश लिखेंगे, वह को इंग्लिश में ही कहते हैं, तो पहले ही लिखेंगे, उसके बाद शैल या विल में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे सब्जेक्ट के अनुसार। तो जब सब्जेक्ट ही रहता है तो ही के साथ हमेशा विल लगता है। उसके बाद हमें वर्ब लिखना है, और इस सेंटेंस का वर्ब क्या है, किसान होगा, यानी होगा ये कौन सा वर्ब है। तो देखिए इस सेंटेंस का मतलब है कि वह एक achchha kisan भविष्य में बनेगा।
भविष्य में कुछ बनने की बात हो।
कोई प्रोफेशन बनने की बात हो तो उसके लिए हम बी लिखते हैं, तो विल के बाद बी लिखेंगे और उसके बाद जो भी अदर ऑब्जेक्ट हो, एक्स्ट्रा वर्ड हो, इसमें है इसमें है कि एक achchha kisan यानी ए गुड फार्मर, वह एक achchha kisan होगा, इसकी इंग्लिश होती है he will be a good farmer. लेकिन दोस्तों यहीं पे वीडियो को स्किप मत कर देना। तो इस सेंटेंस को हमने एक achchha kisan बनेगा समझ करके ट्रांसलेट कर दिया। लेकिन दोस्तों इस सेंटेंस का क्या, यदि इसी सेंटेंस का मतलब ये हो कि वह एक achchha kisan होगा, मतलब वह एक किसान होगा, जैसे कि अनुमानित है, अनुमान लगा रहा है कोई किसी को देख करके दूर से कि वह एक किसान होगा, तो ऐसे में हेल्पिंग वर्ब चेंज हो जाएगा, मतलब कि विल की जगह वुड का प्रयोग करेंगे, he would be a farmer. क्योंकि जब सेंटेंस से वर्तमान का बोध हो, भले ही वो फ्यूचर टेंस का सेंटेंस हो, फिर भी वहाँ पे विल की जगह वुड का प्रयोग किया जाएगा। दोस्तों इसी तरह के और भी hinditoenglishtranslation वीडियो देखने के लिए इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं।